हे एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही tasty creamy milky rasmalai tea cake की रेसिपी। तो रसमलाई किस किस को पसंद है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। ये टी Cake खाने में इतना टेस्टी है ना, I am sure अगर आप इसे एक बार ट्राई करोगे तो दोबारा ज़रूर बनाओगे। बहुत ही टेस्टी स्पंजी और ये टी Cake बन के रेडी होता है और ये टी Cake एगलेस भी है और कोई भी इंग्रेडिएंट्स ऐसे नहीं है जो आपको मिलने में प्रॉब्लम होगी। बहुत ही सॉफ्ट क्रीमी स्पंजी ये टी Cake बन के रेडी होता है। तो आप देख सकते हो इसका टेक्सचर, आज मैंने इसे कट करके भी दिखाया है। बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी और टेस्टी ये टी Cake था। तो रेसिपी जल्दी से शुरू करते हैं। तो ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है, आसान है, एगलेस रेसिपी है। तो चलिए शुरू करेंगे रेसिपी। तो सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लिया है मैंने और उसके बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। कोई भी न्यूट्रल फ्लेवर का आप ऑयल इसमें ऐड कर सकते हो। उसके बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून बटर। बटर को मेल्ट करके लेना है और उसके बाद जो मैंने बटर लिया है वो अनसॉल्टेड बटर लिया है। आप चाहो तो सॉल्टेड बटर का भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद इस पर एक छलनी रख लेंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे half cup powder sugar. Grams में ये 75 ग्राम पाउडर शुगर के बराबर है। तो मेरे जो मेजरिंग कप्स हैं वो 250 फिफ्टी एम एल वाले हैं, उन्हीं के अकॉर्डिंग मैंने कप में जो मेज़रमेंट दिए हैं उनके अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग दिए हैं और ग्राम्स में मेज़रमेंट मैं आपको बता दे रही हूँ। तो आपके पास अगर 240 एम एल वाला मेजरिंग कप भी है तो आप उससे भी अपने इंग्रेडिएंट्स मेज़र कर सकते हो। इन दोनों चीज़ों को अब बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक ये क्रीमी फॉर्म में नहीं आ जाते। तो जैसे ही कुछ इस तरीके का टेक्सचर मिल जाएगा उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे हम गुनगुना करके मिल्क। मिल्क को रूम टेम्परेचर पर या गुनगुना करके ही लेंगे। और उसके बाद मैंने हाफ कप मिल्क इसमें ऐड कर दिया था, वन ट्वेंटी फाइव एम एल मैंने मिल्क इसमें ऐड किया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद फिर से छलनी ले लेंगे। अब छलनी में बाकी के ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप मैदा ऐड किया है। थ्री फोर्थ कप मैदा हंड्रेड ग्राम मैदा के बराबर है। उसके बाद वन फोर्थ कप मैंने मिल्क पाउडर ऐड किया है, तो थर्टी ग्राम मिल्क पाउडर आपको इसमें ऐड करना है। One teaspoon baking powder add कर देंगे, one four teaspoon baking soda add कर देंगे, एक पिंच नमक ऐड कर देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। तो अच्छे से छानने के बाद एक smooth and lumps free batter बनाकर तैयार करेंगे। बैटर को बिल्कुल भी ओवर मिक्स नहीं करना है। बैटर को मिक्स करते टाइम एक ही डायरेक्शन में मिक्स करें, जिससे कि जो आपका Cake है वो बहुत सॉफ्ट बनेगा, स्पॉन्जी बनेगा। तो बैटर को तभी तक मिक्स करना है जब तक कि सारे लम्स रिमूव नहीं हो जाते, ओवर मिक्स बिल्कुल भी नहीं करना है। तो अब मैं इसमें ऐड करूंगी रसमलाई एसेंस। अगर आपके पास रसमलाई एसेंस नहीं है तो इस टाइम पर बैटर बनने के बाद आपको इसमें हाफ टी स्पून इलायची पाउडर और दो तीन केसर के स्ट्रैंड्स पहले से मिल्क में डालकर रखने हैं और वही मिल्क आपको ऐड करना है।
तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रसमलाई एसेंस। तो अगर एसेंस नहीं है तो मैंने बता दिया आपको क्या ऐड करना है। तो ये वाला रसमलाई एसेंस मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। कुछ ड्रॉप्स ही काफ़ी होते हैं, तो थोड़े से ड्रॉप्स, लगभग पाँच से छः ड्रॉप्स मैंने इसमें रसमलाई एसेंस के डाल दिए हैं। उसके बाद एक टीस्पून में से मैंने इसमें विनेगर ऐड किया है। विनेगर हम सोडे को एक्टिवेट करने के लिए यूज़ करते हैं। और उसके बाद इसमें मैंने थोड़ा सा येलो कलर ऐड किया है। अगर आप इसमें सेफ्रॉन या केसर का यूज़ करोगे तो आपको येलो फूड कलर ऐड नहीं करना पड़ेगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बैटर बनकर एकदम तैयार है। अब ये बैटर एकदम रेडी है और उसके बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़े से काजू, पिस्ता, बादाम। तो काजू, पिस्ता, बादाम को मैं जो है वो क्रश करके ऐड करूँगी। आप चाहो तो चॉप करके भी ऐड कर सकते हो, बट मैंने इसमें क्रश करके ऐड किया है ताकि जो मैं आपको अंदर का टेक्सचर दिखाऊं बाद में वो Cake का अच्छे से दिखा पाऊँ। तो मैंने यहाँ पर काजू, पिस्ता, बादाम को क्रश कर दिया है। आप चाहो तो चॉप भी कर सकते हो। तो तुम जो आपको ड्राई फ्रूट ऐड करने हैं वो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, जैसे आपकी मर्जी हो वैसे आप ऐड कर सकते हो। तो एक बार मैंने इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लिया और अब हम इसे मोल्ड में डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने अपना ब्रेड मोल्ड ले लिया है। तो ये जो ब्रेड मोल्ड है वो सेवन बाई थ्री का है। पूरा का पूरा बैटर एक बार में डाल देंगे और अवन में इसे Bake कर लेंगे। 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर 35 मिनट के लिए इसे Bake करना है। तो 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर अपने अवन को प्रीहीट कर लेंगे। उसके बाद 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही 35 मिनट के लिए इसे Bake कर लेंगे। 35 मिनट में ये रेडी हो गया था। हो सकता है आपके अवन में 2-3 मिनट ज़्यादा या कम भी लग सकते हैं। तो पूरी तरीके से Bake होने के बाद और ठंडा होने के बाद मैंने इसे डीमोल्ड कर लिया है। आप देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट है, स्पंजी है और खाने में ये Cake सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी था। बहुत ही बहुत ज़्यादा यम ये tea cake बन के रेडी हुआ था। तो आप देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट बनता है, स्पंजी बनता है और मिल्क पाउडर और जो रसमलाई एसेंस हमने यूज़ किया था उसकी वजह से इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा औसम था, बहुत ही।